Hey everyone, welcome to Raj Economics and Commerce classes. मैं हूं नीरज कुमार और Statistics का नेक्स्ट वीडियो को लेकर के आ गया हूं, जो बेसिकली डिजाइन किया गया है CA foundation के लिए, परंतु आप अगर Statistics पढ़ रहे हैं तो वो आपके लिए काम का, सबके लिए है ये, ठीक है। इसमें हम लोग, आपको पता होगा पिछला वीडियो में मैंने presentation of data 1 बताया था, मतलब presentation of data जो पिछला वीडियो मैंने बनाया था उसमें मैंने डिस्कस किया था presentation of data का मीनिंग, क्लासिफिकेशन या organizationofdata, है ना, और उसके क्या थे वो सारा मीनिंग मैंने समझा दिया था पिछले वीडियो में, ठीक है। आज जो इस वीडियो में डिस्कस करेंगे वो होगा मोड ऑफ प्रेजेंटेशन, मतलब प्रेजेंटेशन को कितने तरीके से प्रेजेंट मतलब किया जा सकता है, ठीक है। देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है, कृपया करके वीडियो लास्ट तक देखें और अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। चलिए तो आते हैं presentation of data का मोड में। कहता है mode of presentationofdata, जो भी डेटा हम लोग कलेक्ट किए हैं, क्लियर है, उन डेटा को प्रेजेंट करने की आवश्यकता है एक सिस्टमेटिक मैनर में, है ना। सिर्फ डेटा कलेक्ट कर लेने से उससे कंक्लूजन निकालना पॉसिबल नहीं होता है, तो उसे इफेक्टिव वे में प्रेजेंट करना काफी जरूरी होता है, क्लियर। तो collection of data, presentation data का फर्स्ट वीडियो ये सब मैं बना चुका हूं। अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं, डिस्क्रिप्शन में मैं playlist का लिंक दे दिया हूं जिसका नाम है CA foundation statistics, ठीक है। आप जा करके उन वीडियोस को पहले देख लीजिएगा, है ना, उसके बाद ही आगे ये कंटिन्यू कीजिएगा, क्लियर। तो प्रेजेंट कोई भी डेटा जो है उसे प्रेजेंट करने का तरीका क्या क्या है हमारे पास है। हमारे पास है textual presentation, टेक्स्ट के फॉर्म में, ठीक है, tabular presentation टेबल के फॉर्म में, डायग्रामेटिकल प्रेजेंटेशन डायग्राम के फॉर्म में रिप्रेजेंट करेंगे, और ग्राफ के फॉर्म में जब रिप्रेजेंट करते हैं उसको बोलते हैं ग्राफिकल प्रेजेंटेशन, क्लियर। देखिए ये समझने के लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले ये सारे टॉपिक को समझते हैं, textual presentation, tabular, diagrammatical, graphical क्या है वो। बाय द वे इस वीडियो में आज मैं सिर्फ डिस्कस कर रहा हूं किसके बारे में, textual presentation and tabular presentation के बारे में, क्लियर है। तो देखिए सबसे पहले textual presentation क्या होता है। textual बना है टेक्स्ट से, मतलब वैसा प्रेजेंटेशन जो टेक्स्ट के फॉर्म में हो, क्लियर, पैराग्राफ के फॉर्म में हो, क्लियर, उसे क्या कहेंगे हम लोग, textual presentation. कहता है this method comprises presenting data with the help of paragraph. क्या करेंगे, पैराग्राफ के हेल्प में, और अ नंबर ऑफ पैराग्राफ, या कई नंबर पैराग्राफ में हम लोग रिप्रेजेंट करें, क्लियर।
जो ऑफिशियल रिपोर्ट होता है किसी इंक्वायरी कमीशन वगैरह का, ठीक है, वो बेसिकली अपना डेटा textual presentation के फॉर्म में देते हैं, ठीक है। जैसे कि एग्जांपल देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, in 2009 out of total of 5000 worker, कितने हैं 2009 में 500 वर्कर्स हैं किसके, रो इनामेल के फैक्ट्री के, है ना। वहाँ पे 4200 were member of a trade union. कितने मेंबर ट्रेड यूनियन? 4200 मेंबर जो है वो कहाँ के मेंबर थे? ट्रेड यूनियन के मेंबर थे। The number of female workers were was 20% of total worker. जो फीमेल वर्कर्स हैं उसका प्रोपोर्शन क्या, टोटल वर्कर के 20% है, है ना। Out of which 30% were member of the trade union. जो महिलाएँ जो टोटल वर्कर में 20% अपना हिस्सेदारी रख रही थी, ठीक है, उसके क्या है 30% पोर्शन जो है महिलाएँ वो किसकी, ट्रेड यूनियन के मेंबर हैं। क्लियर? तो ये एक डेटा हुआ ना, इसको क्या हुआ, सिंपली हम लोग प्रेजेंट कर दिए किसमें, एक टेक्स्ट के फॉर्म में। क्लियर है? एक और एग्जांपल इसका देखते हैं। कहता है in 2010 the number of worker belonging to the trade union increased by 20% as compare to 2009। क्या हुआ, 2009 से 2010 में कितना 20% वर्कर बढ़ गए, ऑफ विच 4200 वर, वर मेड, मान लीजिए मेल है, ये थोड़ा मिस्टेक है यहाँ पे, क्लियर, ये क्या होगा यहाँ पे मेल होगा, ठीक है, were male. Clear. The number of worker not belong, belonging to trade union was 950, of which 450 were females, ठीक है। तो ये क्या हुआ, एक डेटा है जिसको हम लोग टेक्स्ट के फॉर्म में बेसिकली रिप्रेजेंट कर दिए, है ना। तो इसका मेरिट क्या है भाई, कहता है इसका मेरिट ये है ना कि जो मोड ऑफ प्रेजेंटेशन जो होता है ये काफी सिंपल हो जाता है, एक सिंपल सा सिंपल व्यक्ति उस डेटा को समझ सकता है, क्लियर। लेकिन समस्या यहाँ पे ये होता है कि डेटा का कंपैरिजन करना बड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, ठीक है। तो textual फॉर्म जो है हर जगह यूज नहीं होता है, क्लियर। तो ये जो पहला मेथड था प्रेजेंटेशन का वो था textual. अब हम लोग नेक्स्ट समझते हैं tabular presentation या फिर टेबुलेशन, क्लियर है। ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट मेथड है, है ना। कहता है tabular may be defined as a systematic presentation of data with the help of a statistical table having a number of rows and columns and complete with reference number, title, description of row as well as column and footnote. कहता है जब हम लोग टेबल, स्टैटिस्टिकल टेबल में रिप्रेजेंट करते हैं जिसमें कुछ रो हो, कुछ कॉलम्स हो, रो का क्या मीनिंग नाम है वो दे दें, कैप्शन, रो हेड, टाइटल, ये सब चीजें अगर दिया हुआ है तो उसे tabular presentation कहेंगे, ठीक है।
गाइडलाइन क्या है भाई टेबल का? कहता है टेबल का नंबर होना चाहिए। अभी मैं एक फॉर्मेट दिखा रहा हूं, वहां से ज्यादा क्लियर होगा, बट फिलहाल मैं समझा दे रहा हूं, ठीक है। फिर क्या होता है, टेबल में कैप्शन होना चाहिए, उसका बॉक्स, हेड, स्टब, बॉडी, इन सब के बारे में एक्सप्लेनेशन दिया हुआ होना चाहिए। क्लियर? डायरेक्टली अब एक फॉर्मेट से ही देख लीजिए। एक फॉर्मेट ऑफ अ टेबल है, देखिए क्या है फॉर्मेट ऑफ टेबल क्या है। सबसे पहले देखिए टेबल नंबर लिखा हुआ रहता है, फिर title, head note if any, है ना, फिर कैप्शन, कॉलम का कैप्शन होगा कि मतलब इसमें जो इंफॉर्मेशन वो किस चीज का इंफॉर्मेशन है। क्लियर? इधर जो टोटल होगा, जो रो का टोटल बताएगा, है ना, ये रो एंट्री है उसका टोटल बताएगा। क्लियर? फिर और क्या होता है, ये सब रो हेडिंग होता है, इधर जो रो है उसका हेडिंग वो किसके बारे में वो बताएगा। क्लियर है? नीचे टोटल है, उसका नीचे सोर्स, ये जो टेबल लाए कहाँ से लाए उसका सोर्स है, फुटनोट है, मतलब कुछ शॉर्ट फॉर्म में अगर लिखा हुआ है तो उसके बारे में एक्सप्लेनेशन देना है। ठीक है, चलिए एक एग्जांपल इसका देख लेते हैं। देखिए कहता है the tabular presentation of data related to workers of row enamel factory is shown in the table. ठीक है, टेबल नंबर वन, देखिए पहला टेबल का नंबर है ना, ये हो गया टाइटल, किसके बारे में है, status of the worker of row enamel factory on the basis of their trade union membership for 2009 and 10। अभी जो मैंने textual फॉर्म में बताया उसी को यहाँ पे टेबल में बताया गया है। स्टेटस क्या है भाई, स्टेटस क्या है, इधर हमारा ये इधर स्टेटस दिया हुआ क्या, member of TU, non member, total. TU का मतलब ट्रेड यूनियन है ना, इधर ईयर दिया हुआ है, ईयर कौन सा है, 2009 2010। ठीक है, तो ये ईयर है, ये क्या बता रहा है यहाँ पे, ये ईयर बता रहा है हमारा रो हेडिंग, स्टेटस इधर का बता रहा है हमारा कॉलम का हेडिंग। ठीक है, ये कॉलम में ये जो हमारा सब सब कॉलम है या सब कैप्शन जो भी बोलते हैं हम लोग, है ना, देखिए यहाँ पे टेबल फॉर्म सब हेड इसको बोल सकते हैं हम लोग, क्या बोल सकते हैं, सब हेड। क्लियर? देखिए इधर मेल है, फीमेल है, टोटल है, फिर मेल फीमेल टोटल, क्लियर, फिर male female and total. Clear? और नीचे देखिए सोर्स है, ये सो, ये डेटा कहाँ से लाया उसका सोर्स को यहाँ पे लिखना है। फुटनोट में क्या है, टीयू का मतलब क्या होता है, एम का मतलब क्या होता है, एफ का मतलब क्या, टी का मतलब क्या है। तो टीयू का मतलब यहाँ पे ट्रेड यूनियन है, एम का मतलब मेल है, एफ का मतलब फीमेल है, है ना, एंड रिस्पेक्टिवली। क्लियर? तो जब हम लोग रो एंड कॉलम के फॉर्म में डेटा को रिप्रेजेंट कर दें, है ना, उसके सारे एलिमेंट को लिख दें, तो वो हमारा क्या कहलाता है, वो हमारा कहलाता है टेबुलर प्रेजेंटेशन। ये जो अंदर पूरा डेटा लिखा हुआ है, ये जो हमारा होता है बॉडी पार्ट, यही है हमारा। ठीक है, क्लियर है? तो this is all about table. ठीक है, देखिए बॉडी है ना, बॉडी इसका जो भी डेटा रहेगा वो पूरा बॉडी होगा। क्लियर? ये जो डेटा बीच में दिया वो पूरा का पूरा बॉडी है। तो ये है टेबल। तो टेबल में इंपॉर्टेंट क्या है, टेबल नंबर होना चाहिए, टाइटल होना चाहिए, रो हेडिंग होना चाहिए, कॉलम हेडिंग होना चाहिए, सब हेड होना चाहिए, ठीक है, फिर सोर्स होना चाहिए, फुटनोट होना चाहिए, तब एक गुड टेबल कहलाएगा, ठीक है। अब टेबल क्यों बनाते भाई? टेबल बनाने से क्लैरिटी हमें मिल जाता है, किस चीज का कंपैरिजन करना बड़ा ही आसान हो जाता है हमारे लिए, ठीक है। क्या होता है, कंपैरिजन करना जो है वो काफी इजी हो जाता है टेबल को देख के ही। हम लोग देख के ही टेबल से बता सकते हैं ना कि मेल जो है 2009 में जितने थे ट्रेड यूनियन के उससे ज्यादा हो गए 2010 में, फीमेल जो हमारे हैं वो भी ज्यादा हो गए, ठीक है, क्लियर है। दूसरी बात हम लोग देख सकते हैं 2009 में मेल जो है उससे बढ़ गया मेल 2010 में। ये सब मतलब देख करके हम लोग इजीली डेटा को एनालाइज कर सकते हैं, है ना। तो मोड ऑफ टेबल का ये दो मेथड था जो हम आज डिस्कस किए हैं। नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसमें एक्सप्लेन किया जाएगा डायग्रामेटिकल प्रेजेंटेशन और ग्राफिकल प्रेजेंटेशन को, ठीक है। चलिए तो आज का यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।